जय हिंद साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि SSC GD Constable भर्ती 2023 का जो नोटिफिकेशन है वो जारी हो चुका है और उसके फॉर्म भरने भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो साथियों, अगर आप इसके फॉर्म को भरना चाहते हैं तो इसके फॉर्म को भरने से पहले आपको यह वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको इस भर्ती के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। और इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता लग जाएगा कि क्या आप इसके फॉर्म को भर सकते हैं या फिर नहीं, और क्या आपको इसके फॉर्म को भरना चाहिए। क्योंकि साथियों, हम आपको इसमें आपकी एज लिमिट, हाइट, योग्यता, वेट और इसके फिजिकल की जानकारी देने वाले हैं। और अगर आपने एनसीसी कर रखी है तो उसके फ़ायदे भी आपको बताने वाले हैं, क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको फॉर्म भरने से पहले ही पता होनी चाहिए, लेकिन कुछ कैंडिडेट्स को नहीं पता होती और वे अपने फॉर्म को भरते समय वो गलतियाँ कर देते हैं। तो चलिए साथियों, बिना टाइम वेस्ट करे हम अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। साथियों, सबसे पहले जो बात आती है इसके फॉर्म की अप्लाई डेट की, कि इसके जो फॉर्म है वो कब से कब तक निकाले गए हैं। तो साथियों, मैं आपको बता दूँ, इसकी जो आवेदन करने की डेट है, आवेदन की तिथि है, वो 27 अक्टूबर यानी कि 27 अक्टूबर 2022 से स्टार्ट हो चुकी है। और जो इसकी अंतिम तिथि रहने वाली है वो रहेगी 30 नवंबर की, यानी कि 30 नवंबर तक आप इसके फॉर्म को आवेदन फिल कर पाएंगे, क्योंकि 27 अक्टूबर से आपके फॉर्म फिल होने शुरू हो चुके हैं और लास्ट डेट इसकी 30 नवंबर रहने वाली है। तो आप इसके फॉर्म को ज़रूर फिल करें। इसके बाद यदि हम बात करें इसमें अदर डिटेल्स की, इसमें सबसे पहले हम आपकी इसमें एज लिमिट देख लेते हैं। तो इसमें जो आपकी यहाँ पर एज लिमिट रखी गई है वो इस बार 18 से 26 साल रखी गई है, क्योंकि जो हर बार इसकी एज रहती थी वो 18 से 23 रहती थी, लेकिन इस बार यानी कि 2023 की इस भर्ती के लिए जो इसमें एज लिमिट आपकी रखी गई है वो 18 से 26 रखी गई है। इसमें आपको 3 साल एक्स्ट्रा दिए गए हैं और ये जो 3 साल हैं ये आपको दिए गए हैं कोविड की वजह से, क्योंकि जो कोविड की वजह से ये भर्ती टाल दी गई थी, लेकिन ये भर्ती अब इस बार जारी कर दी है। तो अब आपकी जो इसमें एज लिमिट है वो 18 से 26, यानी कि इसमें जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो 2 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 1 जनवरी 2005 के बीच होनी चाहिए। अगर आपकी date of birth in date के बीच में है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं और आप इसके फॉर्म को भर सकते हैं। और इसमें आपको अगर आप ओबीसी, एससी या फिर एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको अलग से रिलैक्सेशन भी दिया गया है। ओबीसी कैटेगरी को 3 साल का और एससी और एसटी कैटेगरी को इसमें 5 साल की छूट यहाँ पर दी गई है। तो उनके लिए भी इसमें काफ़ी अच्छा मौका है, क्योंकि उनको इसमें अलग से छूट दी गई है। तो आपकी एज लिमिट में छूट काफ़ी मायने रखती है, क्योंकि उम्र सीमा की वजह से बहुत सारे कैंडिडेट्स इसमें पहले ही बाहर हो जाते हैं। तो यदि आपकी date of birth in date के बीच की है तो आप इसमें एलिजिबल हैं, आप इसके आवेदन को जरूर करें। इसके बाद बात करते हैं हम इसमें योग्यता की। तो इसमें जो आपकी योग्यता रखी गई है वो आपकी केवल 10th पास होनी चाहिए, यानी कि अगर आपने किसी भी यूनिवर्सिटी या फिर किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से, मान्यता प्राप्त बोर्ड से 10वीं पास कर रखी है तो आप इसमें आवेदन भर सकते हैं। चाहे आपके 10th में कितने भी परसेंटेज क्यों ना हो, आपको केवल इसमें 33% से पास होना है और आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो साथियों, ये इसकी योग्यता यहाँ पर रखी गई है। इसके बाद हम नेक्स्ट बात करें इसमें हाइट की, तो इसमें जो आपकी हाइट है वो मेल कैंडिडेट की 170 सेंटीमीटर, फीमेल यानी महिलाओं के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रखी गई है। और ये जो हाइट है ये जनरल कैंडिडेट्स की है। अगर आप एसटी के मेल या फिर फीमेल हैं तो आपकी मेल कैंडिडेट की हाइट एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर और एसटी की फीमेल की हाइट 150 सेंटीमीटर यहाँ पर रखी गई है। तो साथियों, इसमें भी आपको कैटेगरी वाइज हाइट में छूट दी जाएगी। और यदि आप नॉर्थ ईस्ट रीजन से बिलोंग करते हैं तो आपकी जो हाइट है वो 160 सेंटीमीटर इसमें रखी गई है। तो साथियों, ये भी आपके इसमें हाइट रखी गई है। तो साथियों, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि इसकी जो ऑनलाइन डेट है वो आपके चल रहे हैं और लास्ट डेट इसकी 30 नवंबर रहने वाली है। तो जब आप इसके फॉर्म को भरेंगे तो यदि आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आपको इसमें सौ रुपये फ़ीस देनी होगी। और यदि आप ओबीसी, एसटी या फिर एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं और यदि आप किसी भी कैटेगरी की फीमेल हैं तो आप इसके फॉर्म को फ्री में ही अप्लाई कर सकते हैं। आपको इसमें ज़ीरो रुपये फ़ीस पे करनी होगी। तो साथियों, अगर आप इन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप इसके फॉर्म को फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं तो भी आपको इसमें केवल सौ रुपये फ़ीस देकर अपने फॉर्म को भर देना है। जब आप इसके फॉर्म को भर देंगे उसके बाद का जो इसमें सिलेक्शन प्रोसेस इसमें रहेगा उसमें आपका सबसे पहले इसमें रिटन एग्ज़ाम कराया जाएगा, उसके बाद आपका फिजिकल और उसके बाद आपका मेडिकल। साथियों, ये सबसे बड़ा सवाल होता है कि इसमें पहले फिजिकल होगा या फिर रिटन एग्ज़ाम। तो साथियों, जितनी भी एसएससी जीडी की भर्तियां अब तक हुई हैं और जो भी आगे होने वाली हैं उनमें सभी में सबसे पहले आपका इसमें रिटन एग्ज़ाम कराया जाता है, उसके बाद आपका फिजिकल होगा। फिजिकल की जानकारी भी मैं आपको आगे देने वाला हूँ कि उसमें क्या-क्या करवाया जाता है। जब आपका इसमें फिजिकल हो जाएगा तो उसके बाद आपको इसमें मेडिकल एग्जामिनेशन देना होगा। तो साथियों, ये आपके जो तीनों प्रोसेस हैं वो इसी तरह से इसमें रहने वाले हैं। और अगर हम बात करें इसमें फिजिकल की कि इसके फिजिकल में आपसे क्या-क्या करवाया जाता है, तो इसमें फिजिकल में कुछ ज़्यादा नहीं होगा। आपको केवल इसमें पाँच किलोमीटर की रनिंग लगानी होगी मेल कैंडिडेट्स को, जिसमें आपको चौबीस मिनट में ये कंप्लीट करनी होगी। और जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उन्हें इसमें सोलह सौ मीटर की रनिंग लगानी होगी, जो कि आपको आठ मिनट में कंप्लीट करनी होती है। तो साथियों, ये मेल और फीमेल दोनों के लिए यहाँ पर फिजिकल मैंने आपको बता दिया है, तो आपको केवल यही फिजिकल वहाँ पर लगाना होगा। तो यदि आप इसके फॉर्म भरने के इच्छुक हैं और आप इसमें एलिजिबल हैं तो इसके फॉर्म को ज़रूर भरिए और अपनी तैयारी इसमें स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि साथियों बहुत से इसमें कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो कि इसके फॉर्म को तो अप्लाई कर देते हैं लेकिन इसकी तैयारी नहीं करते। तो मैं उन सभी से कहना चाहता हूं कि इसके फॉर्म को ज़रूर भरें और इसके आवेदन को आप ज़रूर भरें। साथियों, कुछ कैंडिडेट्स का इसमें सवाल होता है कि इसके फॉर्म ऑनलाइन होंगे या फिर ऑफलाइन, तो इसके जो फॉर्म है वो आपको ऑनलाइन ही भरने होंगे। एसएससी जीडी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप इसके फॉर्म भर सकते हैं। साथियों, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, तो वहां से जाकर आप इसके फॉर्म को अप्लाई करें और इसकी तैयारी को स्टार्ट करें।
इसके बाद यदि मैं बात करूं कि जब आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर देंगे तो उसके बाद आपका इसमें एग्जामिनेशन होगा। एग्जामिनेशन में आपके एनसीसी के इसमें आपको बेनिफिट मार्क्स भी दिए जाते हैं, यानी कि अगर आपके पास एनसीसी का ए सर्टिफिकेट है, बी है या फिर सी है, तो इन तीनों का आपको बोनस नंबर दिए जाते हैं। जैसे कि ए सर्टिफिकेट वालों को इसमें दो नंबर, बी सर्टिफिकेट वालों को तीन नंबर और सी सर्टिफिकेट वालों को इसमें पाँच नंबर बोनस के दिए जाएंगे। तो यदि आपके पास एनसीसी का कोई भी सर्टिफिकेट है, चाहे वो किसी भी साल का है, यानी कि कुछ कैंडिडेट्स बोलते हैं कि सर हमारा तीन चार साल पुराना है, क्या वो वैलिड है? तो साथियों एनसीसी का सर्टिफिकेट लाइफ टाइम तक आपका वैलिड रहेगा। तो आप इसके फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें और अपने एनसीसी के सर्टिफिकेट को भी उसमें ज्वाइंट करें, क्योंकि एनसीसी के सर्टिफिकेट से भी आपको इसमें बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। तो साथियों ये इसकी पूरी डिटेल्स हैं जो भी मैंने आपको शुरू से लेकर अंत तक बताया। और अगर आपका इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, तो आप हमसे पूछ सकते हैं, हम आपको सभी के रिप्लाई कर देंगे। और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस भर्ती की वीडियोस हम अपने चैनल पर तुरंत प्रोवाइड करा देते हैं। तो चलिए साथियों, इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।